Hello students, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Knoevenagel reaction के बारे में। सब पहले हम लोग इसका मॉडिफिकेशन देखते हैं। It is a modified aldol condensation reaction. In this reaction simply nucleophilic addition of active hydrogen to carbonyl compound which further dehydration in the presence of piperidine और pyridine form alpha beta unsaturated product. ये क्या है? अल्डोल कंडेंसेशन है, यह रिएक्शन है, बट थोड़ा सा मॉडिफाइड किया हुआ है, ठीक है। इसमें क्या होगा कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होगा एक्टिव हाइड्रोजन कंपाउंड का, किसमें? वो भी कार्बोनिल कंपाउंड में एक्टिव हाइड्रोजन का हम लोग एडिशन रिएक्शन करेंगे और उसके बाद उसका डिहाइड्रेशन होगा और ये होगा पाइपरिडीन या पायरिडीन के प्रेजेंस में और हम लोग को मिलेगा अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट। अब हम लोग देखेंगे कि ये एक्टिव हाइड्रोजन है क्या, तो इसके लिए हम लोग को लेना होगा एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड। अब एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड क्या होता है? यहाँ पे वैसा मिथिलीन जो कि दो हाईली इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप को सेपरेट करता हो, ठीक है, जिसके एडजेसेंट में हाईली इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे हुए हों, वो तो उस मिथिलीन को कहेंगे एक्टिव मिथिलीन। और यहाँ का जो हाइड्रोजन होता है वो बहुत ही लेस क्या बोले स्टेबल या मतलब बहुत कमज़ोर बॉन्ड होता है। यहाँ से बहुत जल्दी H प्लस आयन रिलीज होगा, ठीक है, यहाँ से सी एच टू से बहुत जल्दी H प्लस आयन रिलीज होगा और इसका इसलिए इसका जो एसिडिक स्ट्रेंथ थोड़ा सा हायर होता है, ठीक है। तो इसी को कहेंगे एक्टिव मिथिलीन और ये जो हाइड्रोजन निकल रहा है इसको बोलेंगे एक्टिव हाइड्रोजन, ठीक है। इतना क्लियर है। अब यहाँ पे हम बस इतना ही समझ लीजिए। अब यहाँ पे एक एग्जांपल लिए हैं, कार्बोनिल कंपाउंड लिए हैं और इसको हम लोग कोई भी एक्टिव मिथिलीन ग्रुप से या कंपाउंड से उसका एडिशन रिएक्शन करेंगे, ठीक है। ये भी अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन ही है। तो इस इसमें क्या होगा कि पाइपरिडीन के प्रेजेंस में डिहाइड्रेशन होगा, यानी यहाँ से एच टू ओ बाहर जाएगा, ठीक है। ये दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन और इस दोनों कार्बन के बीच में बन गया ये डबल बॉन्ड, ठीक है। और यहाँ से हम लोग को मिला अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट। इतना क्लियर है। अब हम लोग देखते हैं ये जो कुछ एग्जाम्पल लिए हैं एक्टिव मिथिलीन वाले कंपाउंड का, यहाँ पे एक ये जेड और ये जेड है, ठीक है, बस इसकी का एग्जाम्पल लिए हैं। तो पहला एग्जाम्पल है यहाँ पे डाई इथाइल मैलोनेट, यहाँ पे एक इथाइल और यहाँ पे एक इथाइल, ठीक है। और मैलिन मैलोनिक एसिड का ही ये ईस्टर है, इसलिए इसको बोलते हैं डाइथाइल मैलोनेट। और यहाँ पे ये जो ग्रुप है सी एच टू, ये है तुम आपका एक्टिव मिथिलीन ग्रुप, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा लिया है इथाइल एसिटो एसिटेट, इसका नाम इथाइल, यहाँ पे एसीटोन से एसिटो और यहाँ से है एसीटेट, ठीक है, इथाइल एसिटो एसीटेट, या तो फिर इसको बोलते हैं एसिटिक नहीं एसिटो एसिटिक ईस्टर भी, ठीक है। अब तीसरा हम लोग देखते हैं मैलोनिक एसिड, यहाँ भी है सी एच टू ग्रुप और दोनों तरफ लगा हुआ है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप या कार्बोनिल ग्रुप, ठीक है।
तीसरा चौथा एग्जांपल है यहाँ पे साइनो एसिटिक एसिड, ये ये है साइनो, यहाँ पर फिर हम लोग का एसिटिक एसिड, और यहाँ पे जो सी एच टू है ये भी क्या है, एक्टिव मिथिलीन। क्यों, दोनों तरफ क्या लगा हुआ है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। अब हम लोग Knoevenagel reaction का mechanism देखते हैं। स्टेप वन में क्या होगा, डीप्रोटोनेशन ऑफ एक्टिव मिथिलीन। जो एक्टिव मिथिलीन ग्रुप है उसका डीप्रोटोनेशन होगा। डीप्रोटोनेशन मतलब वहाँ से H प्लस आयन बाहर जाएगा, ठीक है, हाइड्रोजन H plus, H plus के रूप में बाहर जाएगा। हाइड्रोजन में क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन, अगर इलेक्ट्रॉन हटा दिए तो सिर्फ एक प्रोटॉन बच जाता है, इसलिए उसको प्रोटॉन, H प्लस को प्रोटॉन बोलते हैं, ठीक है। और यही इसी को हम लोग हटाएंगे और उसको बोलते हैं डीप्रोटोनेशन। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं ये कोई भी एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड हम लोग ले, ले, ले लिए हैं, ठीक है, ले सकते हैं। इस जेड के जगह में आप कुछ भी लगा दीजिएगा, जैसे हम लोग पीछे एग्जांपल देखे थे इथाइल एसिटो एसीटेट या तो फिर डाइथाइल मैलोनेट या तो फिर साइनो एसिटिक एसिड, कुछ भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग ये कंपाउंड लिए हैं बस रेफरेंस के रूप में, और यहाँ पे ये सी एच टू है, बस हम लोग को इसी का काम है, ठीक है, ये एक्टिव मिथिलीन ग्रुप है। तो इसी से हम लोग को क्या करना है, डिप्रोटोनेशन यहाँ का करना है। तो इसके लिए हम लोग यूज किए हैं पाइपरिडीन का, ये है पाइपरिडीन, ठीक है, आप नाम लिख लीजिएगा। यहाँ पे नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास है लोन पेयर, ठीक है, ये लोन पेयर देगा हाइड्रोजन को, और यहाँ से नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में बन जाएगा एक बॉन्ड, ठीक है। और नाइट्रोजन लोन पेयर दिया है, इलेक्ट्रॉन शेयर डोनेट किया है, इसलिए नाइट्रोजन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। ये चीज़ हम लोग को मिल गया। अब इस कंपाउंड का क्या होता है उसको हम लोग ध्यान से देखेंगे, ठीक है। ये जेड जैसा था वैसे सी ओ उतार दिए, यहाँ से कार्बन एक हाइड्रोजन लूज किया है, और हाइड्रोजन जो था इलेक्ट्रॉन छोड़ करके भागा, तब वो H प्लस के रूप में गया है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कार्बन पे आ गया दो इलेक्ट्रॉन, एक तो पहले जो था कार्बन का वो और एक हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो दो इलेक्ट्रॉन यानी एक नेगेटिव चार्ज, इतना क्लियर है। अब इस ये और यहाँ पे सी ओ और जेड जैसा था उतार दिए। अब ये जो कंपाउंड हम लोग को मिला ये रेजोनेंस स्टेबलाइज होगा, ठीक है, और उसको हम लोग को दिखाना पड़ेगा। अब इसके लिए हम लोग इसका रेजोनेंस शो करेंगे, ठीक है, रेजोनेंस स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे कार्बन पे जो दो इलेक्ट्रॉन है दोनों यहाँ पे उठ करके आया जा, और ऑक्सीजन दोनों इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ठीक है, यानी ऑक्सीजन जो पाई इलेक्ट्रॉन था ले लिया, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, और ये कार्बन और कार्बन के बीच में बन गया डबल बॉन्ड। इतना क्लियर है। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, बस कुछ नहीं करना है, उसी चीज़ को हम लोग दोबारा से लिख दे रहे हैं, ठीक है, कि यहाँ से जो ऑक्सीजन जो ले लिया इलेक्ट्रॉन ये फिर से इसको यहाँ पे डोनेट करेगा, और ये जो पाई इलेक्ट्रॉन था पाई बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड अगर उठ के यहाँ आएगा, और इन दोनों कार्बन के बीच में बनेगा यहाँ पे डबल बॉन्ड, ठीक है। और यहाँ से जो था इलेक्ट्रॉन ये ऑक्सीजन के पास चला जाएगा और ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज। यही है इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर इस कंपाउंड का। अब हम लोग को स्टेप टू में क्या करना है, इस पे अटैक कराना है, ठीक है। यही जो कार्बन पे जो नेगेटिव चार्ज है इसी ग्रुप को लेंगे हम लोग एज इट इज़ जैसा था वैसा ही, और इस पे अब ऐड कराएंगे कार्बोनिल कंपाउंड का, ठीक है। यहाँ से यही को लेना है, ठीक है, जो आप कार्बन एनायन वाला ग्रुप को। अब यहाँ पे क्या होगा उसको समझना है थोड़ा सा। यहाँ पे सी एच पे है नेगेटिव चार्ज, हम लोग बस वैसा ही उतार दिए हैं जैसा था, ठीक है, जैसा था वो सेम वैसा ही उतार दिए हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींच लेगा मान के चलिए, तो ऑक्सीजन पे आ गया नेगेटिव चार्ज, यही, ठीक है। और यहाँ पे इस वजह से कार्बन क्या किया, इलेक्ट्रॉन लूज किया, कार्बन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब इस कार्बन पे है इलेक्ट्रॉन, इस कार्बन को चाहिए इलेक्ट्रॉन, क्या करेगा, ये जो दो इलेक्ट्रॉन था कार्बन शेयर करेगा और दोनों के बीच में बन जाएगा ये बॉन्ड, ठीक है। इतना उतार लीजिए। अब हम लोग स्टेप थ्री और स्टेप फोर देखते हैं। अब स्टेप थ्री देखते हैं, ठीक है। स्टेप टू में जो कंपाउंड हम लोग को मिला था लास्ट में, उसी को एज it is जहाँ जैसा था वैसा ही उतार दिए हैं, ठीक है। अब इस पे क्या होगा उसको थोड़ा सा ध्यान देते हैं। इसमें जो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आया था, सिर्फ उसमें आकर के यहाँ से पाइपरिडीनियम आयन है, ये अपना हाइड्रोजन लूज करेगा और यहाँ पे ये जो नेगेटिव चार्ज है, मतलब जो इलेक्ट्रॉन है, ये इसको हाइड्रोजन को खींच लेगा और यहाँ पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। सिर्फ यहाँ से पाइपरिडीनियम आयन से यहाँ पे हाइड्रोजन उठ करके ये ऑक्सीजन पे जा रहा है और ओ एच बन रहा है इस स्टेप में, बाकी कुछ नहीं करना है। स्टेप फोर देखते हैं, इसी को हम लोग एज it is लिख दिए हैं, बस यहाँ पे हाइड्रोजन इस साइड में था, इस साइड में कर दिए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ा। अब इस स्टेप में क्या होगा उसको हम लोग ध्यान से देखते हैं। फिर से यहाँ पे पाइपरिडीनियम और यहाँ पे पाइपरिडीन है, ठीक है। पाइपरिडीन की प्रेजेंस में यह क्या होगा, डीहाइड्रोलिसिस होगा, जैसे हम लोग बताए डिहाइड्रेशन होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि H और H O H बाहर निकलेगा और ये चीज़ कहाँ से निकलेगा उसको देखते हैं। यहाँ से जो हाइड्रोजन था ये निकलेगा और ये OH ये पूरी तरह से बाहर निकलेगा माइनस एच टू, और ये दोनों कार्बन के बीच में बन जाएगा डबल बॉन्ड, और इस तरह से हम लोग को मिला alpha beta unsaturated carbonyl कम ग्रुप, ठीक है। आइए हम लोग Knoevenagel reaction का एक एग्जाम्पल देखते हैं। इसमें हम लोग लिए हैं डाइथाइल मैलोनेट। यहाँ पे ये जो ग्रुप है, ठीक है, ये है एक्टिव मिथिलीन ग्रुप, और यहाँ पे हम लोग को मिलेगा एक्टिव हाइड्रोजन, और इसको एडिशन रिएक्शन करा रहे हैं या कंडेंसेशन रिएक्शन करा रहे हैं कार्बोनिल कंपाउंड से, और वो कार्बोनिल कंपाउंड है एसीटोन, और ये दोनों का रिएक्शन होगा पाइपरिडीन के प्रेजेंस में, ठीक है। ये है पाइपरिडीन। यहाँ पे सिर्फ सिंपल क्या होगा, ये दो हाइड्रोजन बाहर चला जाएगा, ठीक है, एक्टिव हाइड्रोजन है, और यहाँ से एक ऑक्सीजन बाहर चला जाएगा, यानी एच टू ओ बाहर चला जाएगा, और ये दोनों कार्बन के बीच में बन जाएगा डबल बॉन्ड, ठीक है। और यहाँ पे जैसा था C S three, C S three same वही, और यही हम लोग को मिला कंपाउंड। तो उम्मीद है कि ये Knoevenagel reaction समझ में आया होगा। मिलते हैं इसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.